जय शिवशंकर मित्रों, मैं हरीश पांडे आज का विषय लेकर प्रस्तुत हूँ। और मित्रों, आज का विषय है कि बिल्ली की जर क्या होती है या बिल्ली की खेड़ी क्या होती है, ये कैसे हासिल किया जाता है, इसके क्या-क्या चमत्कारिक लाभ होते हैं। ठीक है, आज हम इस विषय पर बात करेंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है और मैं, मुझसे कई लोगों ने पूछा भी है इस विषय में, तो मैंने सोचा वीडियो बना दूं। तो मित्रों चलिए जानते हैं। पहले हम ये समझ लेते हैं कि बिल्ली की जर होती क्या है। तो मित्रों एक बात बतला दूं आपको कि जितने भी पशु होते हैं, प्रसव काल के दौरान जब उनके बच्चे जिस मांसल थैली में पेट से लिपटे हुए आते आ, आते हैं बाहर, उसे ही जर कहते हैं या खेड़ी कहते हैं। यूपी बिहार में इसी जर को खेड़ी कहते हैं। ठीक है, तो उस मांसल थैली को वे पशु फिर खा जाते हैं। ठीक है, तो ये जो जर होती है ये सभी ये पशुओं के द्वारा निकलती है ये प्रसव काल के दौरान। लेकिन सभी पशुओं के जर में वो तांत्रिक शक्ति नहीं होती जो बिल्ली की जर में होती है। मित्रों, बिल्ली की जर में एक अद्भुत तांत्रिक शक्ति होती है कि अगर उस जर को, उस खेड़ी को आपने कैसे भी प्राप्त कर लिया तो फिर आप माला माल हो जाएंगे। माला माल का मतलब अंबानी नहीं बन जाएंगे, लेकिन उस, उस जर को अपने पूजा स्थल में रखकर या फिर तिजोरी में रख आप रख दें अगर, तो फिर आपके अंदर, आपके घर में धन्य धान्य भरपूर हो जाएगा, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी और भौतिक, भौतिक जीवन की ऊंचाई को आप प्राप्त, निश्चित रूप से प्राप्त कर लेंगे। ये पक्की बात है। बिल्ली की जर एक तांत्रिक और एक चमत्कारिक शक्ति होती है, क्योंकि उस जर से किसी देवी देवता का कोई न कोई तांत्रिक शक्ति का संबंध होता है। तो अब बात यह है कि इसको हासिल कैसे करें, तो मैं आपको इसका एक बढ़िया उपाय बतला सकता हूँ। चूँकि प्रसव काल के बाद ही बिल्ली उस जर को खा जाती है, तो आपको इसके लिए एक बिल्ली पालनी होगी। बिल्ली पालें, प्रसव काल के दौरान उस पर अपनी दृष्टि बनाए रखें और फिर उस जर को आप आसानी से हासिल आप कर सकते हैं। फिर उस जर को आप हासिल कर लें तो फिर उसको एक छोटे से विधान के द्वारा शुद्ध करके अपनी तिजोरी में रख लें। वो विधान मैं आपको बतला देता हूँ। वो विधान क्या है मित्रों, कि उस जर को पहले गंगा जल से स्नान करा लें, उसके पश्चात अपने पूजा स्थल पर चले जाएं, लाल वस्त्र पर उसे रखें। रखने के बाद आपको कामाख्या सिंदूर होना चाहिए इसके लिए आपके पास। कामाख्या सिंदूर उस जर पर लगाएं, फिर धूप दीप करें। एक तेल का दीपक, दीपक आपको दिखाना होगा, धूप दिखा दीजिए और फिर उसके पश्चात उसी लाल कपड़े में उस जर को लपेट करके अपनी तिजोरी में रख दीजिए। मित्रों, ये पक्की बात है, आजमाई हुई बात है कि जन्मों जन्मों की दरिद्रता समाप्त करने की शक्ति इस जर में होती है। बहुत ज़्यादा तीव्रता से आपकी आर्थिक स्थिति प्रोग्रेस होने लगती है। आप वो सब हासिल करते हैं जीवन में जो आपको, जो आपका सपना होता है। इस जर में इतनी ताकत होती है, आपने तो बहुतों के मुंह से सुना भी होगा। तो ये रही बिल्ली की जर अर्थात खेड़ी की जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी मित्रों, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आज के लिए बस इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए। जय शिव शंकर।